हेलो you everyone, welcome है आपका आज की इस वीडियो में। मैं हूं तेज शर्मा। तो आज हम डिस्कशन करेंगे अनदर ईटीएफ के बारे में जो कि मार्केट में लॉन्च होने वाला है, अभी आने वाला है, इशू ओपन होने वाला है। तो जिसका नाम बाबूजी ICICI Pru alpha low volatility 30 ETF है। तो इस फंड का जो काम है अल्फ़ा लो वोलेटिलिटी 30 जो एक की एक NIFTY का इंडेक्स है, उस फंड को, उस इंडेक्स को ट्रैक करके वहाँ से रिटर्न जनरेट करना है। तो आपको पता होगा NIFTY 50 का इंडेक्स है जैसे, और sensex है, NIFTY बैंक, NIFTY फार्मा के जो इंडेक्स हैं, तो वो जो एक स्पेसिफिक सेक्टर को जो है ट्रैक करते हैं। तो ऐसे कई ईटीएफ हैं, एक्सिस NIFTY ईटीएफ और एक्सिस गोल्ड ईटीएफ जो कि गोल्ड को ट्रैक करते हैं। तो ऐसे कई ईटीएफ हैं जो कि इंडेक्स को भी ट्रैक करते हैं और कुछ जो है एक्स्ट्रा स्टॉक्स का भी एक ग्रुप बनाकर ईटीएफ तैयार कर सकते हैं। तो आप सबको पता होगा ICICI Pru alpha low volatility 30 ETF जो लॉन्च हो रहा है, आपको सबको Exchange traded fund के बारे में पता होगा कि एक्सचेंज पर ट्रेड होने वाला फंड होते mutual funds की तरह ही है, AMC ही लॉन्च करती है, मैनेज भी फंड मैनेजर ही करता है। बट इसमें थोड़ा सा चेंज होता है कि इनको हम जो है स्टॉक एक्सचेंज पर ट्रेड कर सकते हैं, वहीं से हम बाय करेंगे अपने Demat Account से ही और वहीं से है जो सेल कर सकते हैं। और यहाँ पर कि कोई भी ऐसी वो एनएवी वाली, मतलब कि जो लास्ट डे की एनएवी होती है वो एप्लीकेबल वाली नहीं होती, क्योंकि ड्यूरिंग स्टॉक एक्सचेंज के टाइम, मार्केट के टाइमिंग में ही हम इनको बेच या खरीद सकते हैं। तो ये सिर्फ स्टॉक एक्सचेंज पर ही ट्रेडेड होते हैं। और चलिए बात करेंगे आज की इस इशू के बारे में कि आपको क्या इसमें इन्वेस्टमेंट करनी है, और डिस्कशन करेंगे अल्फा लो वोलेटिलिटी 30 इंडेक्स है जो NIFTY का, उसके बारे में आपको बताएंगे कि वो क्या है। और उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और अगर आप म्यूचुअल फंड एडवाइजरी या स्टॉक मार्केट पर टिप्स चाहते हैं तो आप हमें स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर को, आ, मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इशू जो बाबूजी ओपन होगा 3 अगस्त 2020 को इशू ओपन होगा, और इशू क्लोज है जो 10 अगस्त 2020 को इशू क्लोज हो जाएगा। यानी कि आप इसमें 3 अगस्त से 10 अगस्त तक जो है सब्सक्रिप्शन कर सकते हैं। जो जो इन्वेस्टेड करना चाहते हैं वो इसमें से अप्लाई कर सकते हैं। कैटेगरी है जो इक्विटी लार्ज कैप कैटेगरी है, टाइप है जो स्कीम का वो है ओपन एंडेड, कभी भी आप इसको बेच खरीद सकते हैं। और मिनिमम इन्वेस्टमेंट है जो पाँच हज़ार रुपये से आप इसमें मिनिमम इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, सब्सक्रिप्शन कर सकते हैं। रिस्क है जो मॉडरेटली हाई है। फंड मैनेजर जी हैं जो इस फंड को मैनेज करेंगे वो है मिस्टर एगलिम जी। और बेंचमार्क है जो Nifty alpha low volatility 30 total return index को जो फंड ट्रैक करके वहाँ से रिटर्न जनरेट होगी। तो चलिए जानते हैं कि अब NIFTY का जो इंडेक्स है अल्फा लो वोलेटिलिटी 30 वो क्या है। The Nifty alpha low volatility 30 index consists of 30 stocks selected from Nifty 100 and Nifty mid cap 50। तो जो the Nifty alpha low volatility, देखिए लो वोलेटिलिटी 30, इसका मतलब आप जानते होंगे कि वोलेटिलिटी, आपको पता है कि वोलेटिलिटी क्या होती है, जो मूव होता है मार्केट में, अप डाउन जाता है तो वो वोलेटिलिटी होती है कि कभी जैसे मार्केट कभी जाती है ऊपर, कभी नहीं जाती, कभी डाउन जाती है, कभी ऊपर जाती है। तो उस दिन हम कह सकते हैं कि मार्केट जो है वोलेटिलिटी है, क्योंकि मार्केट में जो है आज अप डाउन बहुत हुआ और कभी मार्केट ऊपर जा रही थी, कभी नीचे जा रही थी, तो उसको जो है वोलेटिलिटी कहते हैं। और कई ऐसे स्टॉक्स भी होते हैं जिनमें वोलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो जो NIFTY 50 का, sorry, Nifty alpha low volatility 30 का इंडेक्स है, उसमें 30 स्टॉक्स ऐसे चुने गए हैं जो कि लेस वोलेटिलिटी हों, जिनमें वोलेटिलिटी जो है कम है। ये नहीं कि अभी एक मिनट में स्टॉक ऊपर है, एक मिनट में स्टॉक नीचे है। तो जो 30 और जो स्टॉक्स लिए गए हैं NIFTY 100 और NIFTY मिड कैप 50 से जो ये 30 स्टॉक्स को चूज़ किया गया है। The weights of the stocks are derived, derived from alpha and low volatility factor scores. तो जो स्टॉक्स का वेट है, जो स्टॉक्स को रखा गया है, वो अकॉर्डिंग टू उनकी लो वोलेटिलिटी के कारण ही इंडेक्स में रखा गया है। The index methodology, the index methodology is factor weighted and rebalanced semi annually. तो जो इंडेक्स है, आपको पता होगा कि NIFTY 50 में से अभी एक दो स्टॉक्स बाहर गए थे और NIFTY 50 ने कुछ स्टॉक्स को एंटर किया था और कुछ स्टॉक्स को एग्जिट किया था। तो जो NIFTY का अल्फा लो वोलेटिलिटी 30 इंडेक्स है, ये सेमी एनुअली मतलब कि हर छः महीने बाद जो है इसको रीबैलेंस किया जाता है, चेक किया जाता है कि कोई स्टॉक सारे अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू इंडेक्स, तो उन स्टॉक्स को जो है रीबैलेंस हर सेमी एनुअली किया जाता है। तो चलिए अब जानते हैं कि स्कीम का जो है इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव क्या है। Aims to provide return that closely correspond to the returns provided by Nifty Alpha Low Volatility 30 Index. The index provides exposure to a portfolio of stocks from various sectors based on combination of alpha and low volatility. तो जो स्कीम का इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव है वो यही है कि रिटर्न्स प्रोवाइडेड करना है by investing in Nifty alpha low volatility 30 के इंडेक्स को ट्रैक करके वहाँ से रिटर्न्स निकालना है। जैसा जैसा वो इंडेक्स परफॉर्म करेगा वैसा वैसा ही जो ETF थोड़ा बहुत परफॉर्म करेगा। तो ऐसा नहीं है कि NIFTY, जो NIFTY का अल्फा लो वोलेटिलिटी 30 इंडेक्स है दस हज़ार पर है और जो स्टॉक इसका ETF का प्राइस भी दस हज़ार पर होगा, तो इनकी वैल्यू अलग होगी और उसकी वैल्यू अलग होगी, बट जो परफॉर्मेंस होगी अकॉर्डिंग टू NIFTY का जो इंडेक्स है अल्फा लो लो वोलेटिलिटी 30 के इंडेक्स के अकॉर्डिंग ही इस ETF की जो है परफॉर्मेंस होगी। तो इसको हम पैसिव फंड्स भी बोल सकते हैं, क्योंकि जो इंडेक्स फंड्स होते हैं वो उनको पैसिव फंड से किया जाता है, कहा जाता है, क्योंकि वहाँ पर फंड मैनेजर को जो है ज़्यादा स्टॉक अलग अलग स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करने की नीड नहीं होती, क्योंकि उन्हें सिर्फ जो NIFTY 50 जैसे स्टॉक इंडेक्स है, तो अभी एक्सिस NIFTY 50 का ETF है, तो वो जो ETF है वो ओनली जो NIFTY 50 को ही ट्रैक करेगा और उन्हीं स्टॉक्स में NIFTY 50 के स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट करके वहाँ से जो है रिटर्न्स जनरेट होंगी। तो जैसे जैसे NIFTY 50 परफॉर्म करेगी वैसे वैसे एक्सिस NIFTY ETF का जो ETF है वो परफॉर्म करेगा। तो यूनिट्स हैं जो 10 अगस्त के बाद जो अलॉटमेंट डेट होगी वो NSE और BSE पर दोनों पर ही लिस्टेड हो जाएंगी। तो अगर आप उसी दिन सेल करना चाहते हैं लिस्टेड वाले दिन तो आप सेल कर सकते हैं, नहीं तो आप अगर होल्ड करना चाहते हैं तो भी आप इसको होल्ड कर सकते हैं। तो बात करूंगा यहीं पर। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।